लाइब वीएनस टॉप टेन हेडलाइन्स के प्रायोजक है इंद्रा डाइग्नॉस्टिक सेंटर अखरी बाइपास चौराहा बारनसी बारनसी में बुधवार को मिली 5402 कोरोना जाच रिपोर्ट में एक कोरोना पॉजिटिव मरीज मिला है बिते 24 घंटे में किसी कोरोना मरीज की मौत नहीं हुई है बुधवार को होम आइसलेशन से दो मरीज स्वस्थ हुए है और कोविड हॉस्पिटल से किसी भी मरीज को चटीन नहीं मिली है वारानसी में अब तक 82,384 पॉजिटिव मरीज मिल चुके हैं इन में से 81,607 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि एक्टिव केसों की संख्या 5 है कोरोना काल में बंद रहे कक्षा 1-5 तक के विद्याले शासन के निर्देशा अनुसार बुदवार से खोल दिये गए हैं बच्चों को सेनेटाइजर और थर्मल स्कैनिंग के बाद सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कक्षा में प्रवेश दिया गया शासन के निर्देश पर बुदवार से कक्षा 1 से लेकर 5 तक के बच्चों के लिए स्कूल खुल गया इस दोरान पहले दिन लंबे समय से स्कूल ना पहुँच पाने वाले बच्ची स्कूल आते ही अतिव साहित नजर आएं नगर निगम मुख्याले पर अपनी मांगो को लेकर बुदवार को न्यू जनता ओटो एवं इरिक्षा चालक प्रेड यूनियन उत्तर प्रदेश से जुड़े इरिक्षा चालकों ने जिलाध्यक्ष इश्वर सिंग के नेतरित्व में ओटो स्टैंड पर अवैद वसूली के विरोध में प्रदर्शन कर नगर आयुक्त को संबोधित ग्यापन दिया। प्रदर्शन के दौरान चालकों ने आरोप लगाते हुए कहा कि सारे नियम कानून को ताक पर रखकर फरजी ढंग से नगर निगम के कर्मिचारी अपने नीजी स्वार्थ के चलते ओने पौने दाम पर ठेका दे कर लूट खटोस कर रहे हैं। जादपुरा थाना अंतरगत आजाद पार्क पीनी कोठी के पास इस्ति सारी रंगाई के कार खाने में रखे गया सलंडिया। आग की सूचना मिलते ही मौके पर फुलिस और कुछी देर में फायर सर्विस के लोग पहुच गया पर उसके पहले ही इस्तानिय लोगों ने आग पर काबू पा लिया था। इस संबद में कार खाने के मालिक मौज़म एहमद ने बताया कि उनकी सारी रंगाई का कार खाना है और लूम भी चलता है। चंदौले में शिक्षा विभाग के अधिकारियों कर्मिचारियों ने पारशदी स्कूलों की कितावे बच्चों को अपलब्द कराने की बजाए कबारी को बेच दी। बुदवार को एजड्रियम प्रदीप कुमार ने मुख्याले से सटे बिचिया गाउं में कबारी दुकानदार को किताबों के साथ रंगे हाथ पकड़ा। इसकी जानकारी होते ही शिक्षा विभाग में खलबली मच गई। आनन फानन में B.S.A. सतेंद्र कुमार सेंग वा अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने पुस्तकों का बंडल जब्द कर लिया। वहीं मामले की जाज के लिए समिती गठित कर दी गई। B.S.A. ने रिपोर्ट के अधार पर जिम्दार लोगों के खलाफ कारवाई की बात कही है। समिक्षा बैठक में सपाकार करताओं ने अपने कद्दावर नेता के पी यादो को शद्धांजली भी अर्पित की। अलित हो रहे हैं, उनकी समिक्षा हो रहे है। इस अवसर पर संस्थान के निदेशक और राज भाषा समीती के अध्यक्ष प्रोफेसर प्रमोत कुमार जैन ने कहा कि नई शिक्षा नीती में शिक्षा का माध्यम मात्र भाषा में देना है। इसके लिए IIT-BHU हिंदी माध्यम से प्रथम वर्ष की पढ़ाई शुरू करने की तैयारी कर रहा है। कैंट से भाजपा विधायक सौरप शिवास्तों इन दिनों डेंगू से सह में लोगों को राहत देने का कार्य कर रहे हैं। सौरप शिवास्तों ने कैंट विधान सभा और रोहनिया विधान सभा की सीमा परस्थित भगवानपूर में डेंगू की बढ़ती शिकायतों के बाद बुद्वार को स्वयम एंटी लार्वा और अरन दवाओं का छड़काओ किया और करवाया। इस दोरान विधायक से जब पूछा गया कि ये तो रोहनिया विधान सभा है तो उन्होंने कहा कि यहां लगे पानी में पैदा होने वाले डेंगू के मच्छड वोटर आइडी कार्ट देकर नहीं काटेंगे कि वो कैंट विधान सभा को प्रभावित करेंगे और रोहनिया महानगर कमिशनरेट पुलिस लगातार अपराधियों पर गैंक्स्टर का शकंजा कस रही है पर अपराधि अपने कार को अंजाम देने से नहीं घबरा रहें ताजा मामला कैंट थानक्षेत्र के वरुना पूल पेट्रोल पंप का है जहां बुद्वार की दुपहर एक व्यक्ति के साथ दो टपे बाजो ने खुद को पुलिस कर्मी बता कर दो लाख की अंगूठी की टपे बाजी कर ली फिलाल पुलिस समबन में CCTV फुटेज के अधार पर टपे बाजो की पकड़ में लगी है कि प्रिट्रोल पंप के सामने में रोका और रोकने के बाद कि आपको पता नहीं कि प्रसासन का आदेश आ गया है कर दो पर लालिया उसका चैन उत्रवाया उत्वाद कर आप अगुठी दोनों इंकाल से आप इसको यह में रखे और उसका जवर्जश्ती हमसे हाँ से लेके पुरियाएं बांच के है कुलात करने कर दोनों आत्रवर्ट में रखे वह में करिगे पुर्या से अपना जेद को पहन मुख्यमंत्री योगे अधितनात बुद्वार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से प्रधान मंत्री आवास ग्रामीड व मुख्यमंत्री आवास ग्रामीड के पूर्ण हो चुके 5.59 लाख आवासों के ग्रेप रवेशावी को लाभार्थियों को वित्रित किया इस दोरान बारनसी में पूर्ण हो चुके 6480 आवासों की चाभी वित्रित हुई वहीं लख्यमंत्री ने ग्राम बच्छाओं की मीरा को स्वयम चाभी वित्रित की पिंडरा के ग्राम राम नगर गजेंडा की कमला देवी से उनके आवास गाउं से वीडियो कॉन्फरेंसिंग से समवाध किया मुख्यमंत्री के पूछने पर कमला देवी ने बताया कि पहले जोपड़ी में रहती थी अब अच्छा पक्का मकान हो गया है अन्य योजनाओं में शोचाले निशुलक गैस कनेक्शन बिजली कनेक्शन राशन आदी कई लाब मिल रहे हैं कि अच्छा पक्क बाब मिल रहे हैं झाल झाल